नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका क्रिप्टो की इस अपडेट वीडियो पर। माफ़ी चाहूँगा कल वीडियो नहीं बना पाया, जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं स्विट्ज़रलैंड में हूँ इस समय और आज इंटरलाकन, जिसके पास एक यूरोप का सबसे बड़ा पहाड़ यूंगफ्रॉ है, उसके पास से आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो I hope you appreciate कि हम कहीं पर भी हों, जब मार्केट में एक इंपॉर्टेंट क्षण आता है तो मैं हमेशा आपके लिए एक वीडियो लेके आता हूँ। तो यहाँ पर क्या हो रहा है इस समय, कल का दिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके लिए मैं चेतावनी लेकर आया हूँ। कल सारे के सारे स्पॉट ईटीएफ या तो अप्रूव हो सकते हैं, रिजेक्ट हो सकते हैं। कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके पहले की वॉलेटिलिटी को कैसे ध्यान रखें, स्टेप बाय स्टेप कौन सा लेवल है जिससे आपको बच के रहना है, कौन सा लेवल है जिसमें आपको बिटकॉइन पे एंट्री लेनी है या प्रॉफिट बुक करना है, साथ ही साथ ऑल्ट कॉइन्स में कौन से लेवल्स पर आपको जो है एंट्री लेनी है और प्रॉफिट बुक करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको आज की मिनट में फटाफट से बताऊंगा आज की वीडियो में। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। फटाफट से शुरू करते हैं without any further ado. Four hourly time frame पर अगर आप बिटकॉइन के टाइम प्राइस को देखेंगे तो आप देखेंगे दूर से कि दो बार हमें ऑरेंज बॉक्स से रिजेक्शन मिली है, राइट। अब आपको यहाँ पर हमने चेतावनी भी दी थी कि एक इस बिटकॉइन की अप्रूवल के डेट से पहले बड़ी वॉलेटिलिटी होगी। बड़ी वॉलेटिलिटी देखिए, बिटकॉइन इतना नीचे चला गया चौंतीस आठ सौ तक, और उसके तुरंत बाद फिर उतनी ही तेजी से सैंतीस हज़ार पाँच सौ, सैंतीस छः सौ तक, अड़तीस हज़ार तक चला गया था ऑलमोस्ट, राइट। सो इसी को तो वॉलेटिलिटी कहते हैं कि आप एक एक दिन में तीन तीन हज़ार डॉलर के मूव्स ले रहे हैं, और हमारी बॉट्स के लिए, हमारे ट्रेड्स के लिए ये ये सिचुएशन जो है, ये सिनेरियोज बहुत ही ज़्यादा पैसा बनाने वाला है, आप देख सकते हैं। बट मुझे एनकरेजिंग क्या लगा, जब पहली बार इस ऑरेंज बॉक्स से हमें करेक्शन मिली थी तो आप देखिए immediate four hourly time frame पर ही हमने बड़ा डंप लिया था। बट इस बार उतना बड़ा नहीं है, उस बार ऑलमोस्ट तीन फोर आवरली कैंडल्स निकल चुकी है और हम हल्के हल्के नीचे जा रहे हैं। इतना बड़ा डंप आया था कि हम ऑरेंज बॉक्स से लुढ़कते हुए सीधा चौंतीस पाँच सौ के आसपास तक चले गए थे, राइट। सो ऊपर वाला ऑरेंज बॉक्स बहुत बड़ा गुरुत्वाकर्षण है, ग्रेविटी है, अपनी तरफ खींचता भी है और अब जब आप उसके नज़दीक आ जाओ तो आपको पटक के नीचे फेंक भी देता है, राइट। आप देखेंगे हमने आपको ट्विटर के माध्यम से लगातार बताते रहते, इक्कीस घंटे पुरानी वीडियो है, ट्वीट है, कल की ट्वीट है, इसमें बताया गया था कि यहाँ से डंप आएगा, यहाँ से डंप आया और फिर वहाँ से वापसी से हमने जो है यू टर्न भी लिया। एक और ट्वीट हमने उससे पहले की थी जिसमें मैंने बताया था कि बेरिश डाइवर्जन है, इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी बनाई थी तीन चार दिन पहले एयरपोर्ट पर बैठ के आपके लिए कि जब तक डीजेंस, जब तक आजकल के नए जवान लड़के जो सौ एक्स पचास एक्स के ट्रेड ले रहे हैं, जब तक वो फ्लश आउट नहीं होंगे तब तक ये बेरिश डाइवर्जन रहेगा, जिसके चलते एक हमें बड़ा डंप देखने को मिला। तीन हज़ार डॉलर का डंप छोटा मोटा नहीं, ऑलमोस्ट सात आठ नौ परसेंट का डंप है। So I think we were almost right यहाँ पर, है ना। तो आई I hope अगर आपने उस सिचुएशन को सुनते हुए अपने ट्रेड्स पर लगाम लगाई हो। Don't touch your long term Bitcoin you know spot trades, उनको मत टच कीजिए, उनको एक अकल अलग से वॉलेट में रखिए, उनको देखिए मत कभी भी, क्योंकि वो आपको साल भर में बहुत ज़बरदस्त रिटर्न देने वाले हैं। मैं बात कर रहा हूँ, अगर आप मेरी सुनते हैं और मुझे फॉलो करते हैं, पाँच दस या पंद्रह परसेंट की जो आपकी टोटल वेल्थ है वो आप ट्रेड में लगाइए। उसके लिए तो उसके लिए उनको अगर आप शॉर्ट लेना चाहते हैं तो आप ऑरेंज बॉक्स से शॉर्ट भी ले सकते हैं।
बट फिलहाल हम ऑरेंज बॉक्स से हल्का हल्का लुढ़क कर सैंतीस हज़ार की रेंज में जो है जो जा रहे हैं। तो ये दोनों आकाशवाणियाँ भविष्यवाणियाँ सही साबित हुई। ऑरेंज बॉक्स से लुढ़क कर काफ़ी बड़ा डंप आया और जो डंप अगर हम देखें ऊपर से नीचे तक, जैसे मैंने कहा इमीडिएटली एट आवर्स के अंदर अंदर साढ़े छः परसेंट का डंप, और ऊपर से अगर हम पूरा बॉटम तक देखें तो ऑलमोस्ट दस परसेंट का डंप हमें जो है देखने को मिला। So I think these technicals are very important, they always work, you should always listen to these technicals. और अपने ट्रेड्स और अपने दिन का जो एक्शन प्लान है वो इसके हिसाब से अगर आप बनाएं तो आप रेक्ट नहीं होंगे, आपको नुकसान नहीं होगा और आप ठीक ठाक प्रॉफिट बना सकते हैं। इसको ध्यान मैं I may not be able to cover it for you every day, but चलते फिरते भी मैं टू एक्स थ्री एक्स के फोर एक्स के ऑल्ट कॉइन के लीवरेज ट्रेड लेता रहता हूँ। सुशी स्वैप के, गाला के मैंने ले रखे हैं इस समय और ठीक ठाक प्रॉफिट है, सौ परसेंट डेढ़ सौ परसेंट प्रॉफिट आराम से मिलता रहता है। हमने कुछ दिनों पहले आपको मैटिक कवर करके दिया था, तब मैटिक और अवालांच हमने आपको रिकमेंड किया था थोड़े दिन पहले ट्रेड के लिए, वो हमारे ट्रेड्स पे भी अच्छा खासा प्रॉफिट है यहाँ पर, इसके बारे में एक मिनट में बात करूँगा। So I think if you follow these support and resistance zone, इनको ध्यान में रखते हुए आप अपने फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स पे भी अगर आप ट्रेड लें तो आप काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। डेली टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो हमें अच्छी पिक्चर दिखाई देगी कि ऑरेंज बॉक्स से कैसे हमें करेक्शन मिली। फोर आवरली टाइम फ्रेम पर पता चलेगा कि कितना टाइम लगा करेक्शन आने में, तो इस बार ही करेक्शन आने में टाइम नहीं लगा। अगर आप देखें दो कैंडल्स फोर आवर की ऑरेंज बॉक्स के अंदर ही रही। पिछली बार जब हम ऑरेंज बॉक्स के अंदर घुसे थे तो हमें एकदम से पटखनी मिली थी। And I think it all goes somehow that market में एक पॉजिटिव मोमेंटम है कि कल बिटकॉइन का स्पॉट ईटीएफ अप्रूव हो जाएगा। Ethereum भी ऑब्वियसली बिटकॉइन को ट्रेस करता है, तो जैसे मैंने कहा कि बिटकॉइन के इन ट्रेड को इन इन सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल के अंदर अगर आप ट्रेड ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर खेलें तो भी आप अच्छा ट्रेड खेल सकते हैं। Ethereum में जैसे आपने देखा Ethereum ऑलमोस्ट फॉलोड बिटकॉइन, जब बिटकॉइन में डंप आया तो Ethereum में ज़्यादा बड़ा डंप आया, बिटकॉइन में वापसी हुई तो Ethereum में उससे भी तेज़ी से वापसी हुई, राइट। स्टॉक मार्केट की बात करें तो स्टॉक मार्केट मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि हम ऑरेंज बॉक्स के अंदर हैं इस समय, राइट। आज थर्सडे, आज भी ट्रेड मार्केट का खुला खुलेगा, तो हम इस ऑरेंज बॉक्स के अंदर हैं। अगर हम इस ऑरेंज बॉक्स को तोड़ देते हैं तो हम सीधा फोर्टी सिक्स हंड्रेड के आसपास जाएंगे, जो कि कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो ऑल टाइम हाई के बिल्कुल एक दरवाजे पर खड़ा है। तो स्टॉक मार्केट में मोमेंटम बहुत पॉजिटिव है, stock market all time high की तरफ स्टेयर कर रहा है, और हो भी क्यों ना। मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगा कि कैसे जेरोम पॉवेल ने ओपन में आके टिप्पणी करी है about this inflation going down very rapidly, that they are very confident, very positive about inflation. इसका मतलब रेट हाइक तो बिल्कुल आउट ऑफ the way है, रेट हाइक होना ही नहीं है। रेट कट के बारे में ज़रूर बात जल्दी शुरू हो सकती है क्योंकि they are very happy about the inflation, PPI and CPI both going down. फटाफट से before I talk about the warning, जो चेतावनी मैंने दी है जिस बारे में वीडियो है, let me talk about my trades. एक सौ दो परसेंट का फाइनली सौ परसेंट हमने क्रॉस कर लिया है हमारे बिटकॉइन साइकिल बॉट पे।
और बाकी बॉट्स भी धीरे धीरे सौ परसेंट की तरफ बढ़ रही है। मैं बहुत खुश होता हूँ जब सौ परसेंट प्रॉफिट आता है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया मेरी थीसिस ये है कि अपना प्रिंसिपल वापस निकाल लें और आप जो अपना प्रॉफिट है उसी को री इन्वेस्ट करते रहें। हमने पहली जनवरी को इसी तरीके से ये चैनल, चैनल तो नहीं, ये ट्रेड ट्रेडिंग रिजीम स्टार्ट करी थी, ट्रेडिंग चैलेंज स्टार्ट किया था, जिसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, जहाँ पे हम लेजर मेंटेन करते हैं, लॉग मेंटेन करते हैं अपने ट्रेड्स का विद स्क्रीनशॉट्स। चार हज़ार डॉलर से हमने स्टार्ट किया था और इस समय हम एक लाख डॉलर के प्रॉफिट से ऊपर हैं। यही सी स्ट्रैटेजी के कारण कि जैसे ही सौ परसेंट हो पैसा निकाल लीजिए। अभी मैं निकाल ही रहा हूँ because जो इस वीडियो का टाइटल है कल का दिन खतरनाक है, इंपॉर्टेंट है। कल अगर सारे बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ अप्रूव हो जाते हैं तो एक सिनेरियो अलग होगा, अगर नहीं होते हैं तो I will be happy to take eighty percent ninety percent profit also. यहाँ पे हम ठीक ठाक प्रॉफिट बना चुके हैं, उतना तेज़ी से हम हम लिक्विडेट तो नहीं होंगे। ये हमारी बॉट ट्रेडिंग की खासियत है, क्योंकि मैं बताऊंगा आपको ये बॉट्स कैसे एवरेज करती हैं, but because these bots do the averaging, हमारे लिक्विडेशन प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे रहते हैं। आई थिंक अनलेस बड़ी बड़ी कैंडल आए, अनलेस एक बहुत बड़ी विक आए, हमारे लिक्विडेशन के चांसेस जो है यहाँ पर काफ़ी कम रहते हैं। तो OKX पर आपको अकाउंट बनाना चाहिए उसके लिए, और आपको ज्वाइनिंग बोनस मिलेगा। फिर आपको वन क्लिक में हमारी छः की छः बॉट स्ट्रैटेजी, जो कि दो फास्ट बॉट्स हैं बिटकॉइन और एथेरियम की, दो स्लो बॉट्स हैं और दो साइकिल हैं। अगर आपको ये सारी बातें लैटिन और ग्रीक लग रही है, फास्ट साइकिल क्या है, तो ये पहली वीडियो है, ये ज़रूर देखिएगा। All in video strategy. Bitget के ऊपर हमारा हमारी बॉट्स भी अच्छा परफॉर्म कर रही है। BITGET पे अब धीरे धीरे हम बीस परसेंट के आसपास अग्रसर हैं। एक Ethereum की जो बॉट है वो अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट पर भी है। BITGET पर 300 सब्सक्राइबर्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं। 300 की ही लिमिट है सब्सक्राइबर्स, मतलब जब आप एक ट्रेडिंग, जब एक रेफरल लिंक आप डालते हैं तो BITGET में एक अजीब सा रूल है कि वो एक डॉलर आपसे लेता है आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी को कॉपी करने के लिए, और 300 का उसका लिमिट है, 300 ज़्यादा लोग नहीं कर सकते हैं आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी को कॉपी। तो यहाँ पर 300 वो क्रॉस हो गया, which is a great news. So आप चाहें तो BITGET को भी you know start कर सकते हैं। I don't know how what will happen if three hundred and first person will try to join it. आप ट्राई कर सकते हैं, शायद हो सकता है आपसे एक डॉलर ना ले, राइट। सो और BITGET के ट्रेडिंग बॉट कॉम्पिटिशन में भी सोलह हज़ार डॉलर हमारे यूज़र्स को, हमारे सब्सक्राइबर्स का प्रॉफिट है इस समय, जो कि हम तीसरे नंबर नंबर पर हैं सभी रेफरल, सभी इन्फ्लुएंसर्स के मुकाबले। नब्बे परसेंट हमारा प्रॉफिट है। प्रॉफिट परसेंटेज के मामले में हम सबसे ज़्यादा हाई हैं। So that is a great news guys, that is a great news that shows the power of our community, that shows the power of, और ये फुल हो चुका है, कोई भी सब्सक्राइबर का स्लॉट नहीं बचा है जैसा मैंने कहा। तो that is the power of our community guys. मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मैं कमेंट्स में देखता हूँ, आते हैं, देखते हैं वीडियोस को बहुत सीरियसली लेते हैं। जैसे हमने एक वीडियो ये बनाई थी जिसमें हमने आ, तीन ऑल्ट कॉइन्स बताए थे, एक मेरिट सर्कल, एक मैटिक और एक अवलांच। मेरिट सर्कल इनफैक्ट मेरी वीडियो बनाते ही थोड़ा सा डंप हुआ था, बट लास्ट चौबीस घंटे में अगर आप देखें तो छब्बीस परसेंट पंप हुआ है। तो कंग्रेचुलेशन टू those guys जिन्होंने हमारी रिकमेंडेशन। और अगर आप देखें अवलांच का हमारा जो ट्रेड है वो इक्कीस हज़ार डॉलर के प्रॉफिट पर है टू फिफ्टी एट परसेंट, और मैटिक का पाँच हज़ार आठ सौ डॉलर के प्रॉफिट पर है ninety three percent. So we are making a lot of profit guys, we are making a lot of profit through these trading strategies. So I hope आप इन वीडियोस को समय पर देखते हो। अगर आपसे ये वीडियो मिस होगी और आप कह रहे हो ओ शिट काश मैंने ये वीडियो देखी होती और मैं भी अवालांच पे टू फिफ्टी एट परसेंट का प्रॉफिट बना चुका होता। और याद रखना ये दस एक्स के लीवरेज के ट्रेड ही हैं, these are not like those खतरनाक फिफ्टी एक्स और हंड्रेड एक्स वाले ट्रेड, ये सेफ टेन एक्स वाले ट्रेड हैं और थोड़ा सा पैसा डाल के हम काफ़ी सारा रिटर्न प्राप्त कर लेते हैं। चलिए बात करते हैं इस वीडियो के मुख्य शीर्षक के बारे में, जिससे मुझे बहुत ज़्यादा डर इस समय लग रहा है और मैं बताऊंगा कि मैं क्यों नेगेटिव हूँ। मैं तीन चार दिन पहले कवर कर चुका हूँ इस नेगेटिविटी के बारे में about bitcoin E T F approval. So US का एसईसी जो है कल उनके पास डेडलाइन है सारे के सारे बिटकॉइन ईटीएफ अप्रूव करने के, और मेरा बायस सेवेंटी एटी परसेंट है अबाउट नॉट अप्रूविंग। सो अगर अप्रूव हो जाता है तो आप जानते हैं प्राइस कहाँ जाएगा, फोर्टी टू थाउजेंड तक मेरा ख्याल है जाएगा। आ, आ, ये सारे और दोनों ऑरेंज बॉक्स, पहला ऑरेंज बॉक्स तोड़ देगा और दूसरे ऑरेंज बॉक्स को शायद नहीं तोड़ पाएगा। तो फोर्टी टू थाउजेंड पे मैंने बहुत पहले एक रेड लाइन लगा रखी है, I feel price तब तक जाएगा। तो अगर आपको नोटिफिकेशन आती है कि एसईसी ने बिटकॉइन के सारे स्पॉट ईटीएफ अप्रूव कर दिए हैं तो आप एक लॉन्ग ले सकते हैं, ज़्यादा बड़ी लीवरेज का मत लीजिएगा। आप दस एक्स पे भी सौ परसेंट प्रॉफिट बना सकते हैं, उस, उस न्यूज़ का फ़ायदा उठाते हैं, बशर्ते आपको बिटकॉइन का प्राइस आप एंटर कर पाएँ अगर ट्रेड को थर्टी सेवन। और अगर आप बॉट से ट्रेड करते हैं तो और अच्छी बात है कि वहाँ से रिजेक्ट भी होगा अगर, तो बॉट्स एवरेज कर लेती है। मैंने आपको कहा था मैं आपको बताऊंगा इस तरह से बॉट्स काम करती हैं। You just and put the put the money and bots will make sure if the price crashes, bots will do a DCA for you. So that's the good part about, about the, uh, about the bots here. So I think let's, let's prepare for this volatility, guys. Let's prepare for this volatility and let's see tomorrow if SEC approves all of these ETFs, and if don't, if they don't, then you know what's gonna happen. Ultimately, Bitcoin will crash. Approve हुआ तो सही, नहीं तो क्रैश तो एक बनता है। अगर अप्रूव हुआ तो भी क्रैश आएगा। वैसे मुझे लगता है कि पंप आएगा बड़ा सा, उसके बाद क्रैश आएगा, क्योंकि buy the rumour sell the news वाली बात हो जाएगी। तो let's see guys, I am very excited. कल मैं मिलान ट्रैवल कर रहा हूँ यहाँ से, मेरी रिटर्न फ्लाइट जो है वो शनिवार को मिलान से है, तो मैं कल स्विट्ज़रलैंड से निकलूँगा। मोस्टली, अ, मैं फ़्लाइट में ही हूँगा, तो मैं बहुत ज़्यादा वीडियो शायद नहीं बना पाऊँगा, but please excuse me. But मैं कोशिश करूँगा जहाँ पे भी, एयरपोर्ट पे, कहीं होटल पे, कहीं पे भी अगर मुझे समय लगता है अ, एक घंटे का, तो मैं आपके लिए फटाफट से वीडियो बनाऊंगा ताकि आप डीसीए कर सकें, ताकि आप इस वॉलेटिलिटी का पूरा फ़ायदा उठा सकें। बट अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो आप काफ़ी समझ चुके होंगे कि कल की वॉलेटिलिटी को कैसे कैश इन करना है, कैसे डीसीए करना है, कैसे दोनों सिनेरियोज़ को, अगर बिटकॉइन का स्पॉट ईटीएफ अप्रूव होने वाला है तो उसको कैसे कैश इन करना है, और अगर अप्रूव नहीं होता है तो उसको भी कैसे कैश इन करना है। I think you are going to be on top of you know this scenario. कल स्पॉट ई टी एफ फ्राइडे को अप्रूव होना है, तो आप लगा लीजिए अगर अगर अप्रूव होता है तो, तो यूएस के हिसाब से इंडिया में आठ साढ़े आठ बजे रात को, तो you can basically time it accordingly guys, right. So yeah I think ये न्यूज़ ऐसी ऐसी है जिसके बारे में मैं काफ़ी डरा हुआ हूँ, क्योंकि अगर सत्रह नवंबर को bitcoin spot E T F approve नहीं होता है तो बात जाएगी जनवरी और बुल्स को मोमेंटम हो जाएगा ख़राब और बियर सोचेंगे चलो अब सेल करते हैं अच्छे से ताकि लोगों को दोबारा से बताएँ कि बिटकॉइन पंद्रह हज़ार डॉलर पे बीस हज़ार डॉलर पे जा सकता है और फिर you know panic create करें and all of that. So I think बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं पैसा साइडलाइन में रख के for Bitcoin to go down to पंद्रह हज़ार डॉलर या बीस हज़ार डॉलर। I think उनको पंद्रह हज़ार पे बीस हज़ार का चांस तो नहीं मिलेगा और उनको शायद फिर अट्ठाईस तीस हज़ार का चांस मिल जाएगा। इसके बारे में काफ़ी समय से बात कर, करता आ रहा हूँ। So seventeenth November ends the first window of Bitcoin E T F bulk approval, U S time zone bidding, decent spot bid versus via coin Coinbase. तो बहुत सारा पैसा इस समय लोगों ने बिड्स में लगा रखा है, लॉन्ग्स ले रखे हैं। And I think that's a perfect recipe of disaster for a good crash. I am not didn't want to sound pessimistic और negative, but this is how it works. Gary Gensler ने कल एक वीडियो पोस्ट करी जिसमें वो लोगों को वार्न कर रहे थे about buying digital assets, about speculating and all of that. So ये भी मुझे एक इशारा लग रहा है कि गैरी गेंसलर भैया ने एक तरह से ये इशारा कर दिया कि हम स्पॉट ई टी एफ नहीं अप्रूव करने वाले हैं, आप ज़्यादा ख्याली पुलाव मत पकाओ। सो अगर ये एक इंडिकेशन है, so I know it's not a good sign, it's not a good news for crypto lovers जो वेट कर रहे थे कि इस बार क्रिप्टो समर जल्दी आएगी, इस बार सांता रैली जल्दी शुरू होगी और इस बार हम हाल्विंग से पहले ही जो है काफ़ी ज़्यादा पंप कर चुके होंगे। I hope I am wrong, but most likely scenario यही होने वाला है कि बल्क में स्पॉट ई टी एफ अप्रूव नहीं होंगे और अगर हो जाते हैं दोस्तों तो फिर तो मज़ा आ जाएगा, फिर you know what is gonna happen. अच्छा, मैक्रो सिचुएशन बहुत अच्छी लग रही है। यूएस का पीपीआई डेटा आया, आ, बहुत कम आया। इन पीपीआई इन्फ्लेशन जो है वो, वो one percent, one point three percent grow हुई है compare to two point three percent expected. तो फेड ने कहा है, फेड के बार्किन करके जो को चेयर है, कि I hope eventually interest rate नीचे आएंगे। फेड के डाली ने कहा है कि recent economic data is further declaration in inflation weak, getting weak. अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ है जनरल मार्केट के लिए। क्रिप्टो के लिए अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ है कि जर्मन के बैंक ने कॉमर्स बैंक अप्रूव किया है क्रिप्टो कस्टडी सर्विसेज। तो जर्मनी के लोगों के लिए अब क्रिप्टो कस्टडी हो गई आसान। Crypto will not really be into bad hands like the exchanges. Exchanges पे कभी पैसा मत रखें गाइस, बहुत। और मेरे ट्रेड्स एज ऑलवेज, ट्रेड तो आपको एक्सचेंज पर लेना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको एक्सचेंज पर जाना पड़ेगा, बट ट्रेड्स के अलावा अपना लॉन्ग टर्म पैसा एक्सचेंजेस पर मत रखें, बिकॉज़ इतना अच्छा अच्छा रिटर्न आता है। देखिए गाइस, मैं really I really want you to watch every video of mine, क्योंकि अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी होती तो आपको ये दो सौ सेवेंटी एट परसेंट का प्रॉफिट नहीं हो पाता। अगर आपने मेरे साथ ट्रेड लिया तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद दोस्तों, स्विट्ज़रलैंड से सलाम, धन्यवाद, जय हिंद।